Hey guys welcome back to the channel super sonic आज हम लोग बात करने वाले हैं top 10 Mustang crashes in the world वैसे तो मैंने इस पर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है जिसमें मैंने आप लोगों के लिए मस्टैंग के एक्सीडेंट दिखाए हैं जो कि इंडिया के अंदर हुए हो। बट आज हम लोग बात करेंगे कि वर्ल्ड के अंदर जो मस्टैंग के एक्सीडेंट्स हुए हैं मस्टैंग एक काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर कार है जो कि फोर्ड की तरफ़ से आती है। अब फोर्ड अगर इंडिया से चला गया है तो आपको क्या लगता है कि इंडिया के अंदर लोग मस्टैंग को प्यार नहीं करते होंगे? ये एक ऐसी सुपर कार है जिसे ऑलमोस्ट सभी प्यार करते हैं बिकॉज़ जिस लुक्स डिज़ाइन में ये आती है और जो साउंड इस कार की है ना, वो अल्टीमेट लेवल की है। खैर, ये सारी चीज़ें हम लोग छोड़ते हैं, बात करते हैं इन सारे क्रैशेस के बारे में। नंबर वन, येलो कलर की मस्टैंग जो कि हादसे का शिकार हो जाती है। बेसिकली जो सुपर कार ओनर रहते हैं, वो मोस्टली ऑफ़ द टाइम अपने बिज़नेस में और अपनी मीटिंग्स में बिज़ी रहते हैं, बट कुछ कभी कभी संडे वनडे को वो लोग जब फ्री रहते हैं तो वो इंजॉय करने के लिए चले जाते हैं। यहाँ पे भी एग्जैक्टली यही होता है, एक बंदा जो कि कार और कॉफ़ी मीटअप पे जाता है और वहाँ से अपनी गाड़ी को लेकर के निकल रहा होता है। मस्टैंग जो है वो भी एक हाई परफॉर्मेंस कार है, हल्का सा एक्सेलरेशन करना और ये गाड़ी गोली हो जाती है। यहाँ पर होता क्या है, ये बंदा ज़्यादा एक्सेलरेट कर देता है, जिसकी वजह से कार जो है वो अनकंट्रोल हो जाती है और हाईवे के बैरिकेड से जाकर के हिट हो जाती है। खैर, ये एक्सीडेंट बहुत ज़्यादा स्पीड में नहीं होता, इसके अंदर जो बंदा बैठा रहता है वो बिल्कुल भी इंजर्ड नहीं होता। यहाँ पर अगर आप कार को देखोगे तो लेफ़्ट साइड से डैमेज हो जाती है, इसका फेंडर, अलॉय और bonnet. Next number two, red colour की ये कार रहती है जो कि मस्टैंग सेल्बी रहती है। बेसिकली आप लोगों को मालूम है मस्टैंग की काफ़ी ज़्यादा वेराइटीज़ आती हैं, मतलब अलग अलग आप लोगों को मस्टैंग्स देखने को मिल जाती हैं। जो इंडिया के अंदर आती है वो नॉर्मल मस्टैंग है, बट अगर आप बाहर के कंट्रीज़ में जाओगे तो वहाँ पर आपको शेल्बी या फिर और भी बहुत सारी है, जी टी कोबरा, मतलब न जाने कितनी सारी मस्टैंग जो है वो देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर होता क्या है, जो ये मस्टैंग रहती है वो एक कार शो में आई होती है और उस कार शो में से जा रही होती है। बेसिकली जो ओनर रहता है वो उस गाड़ी के एक्सेलरेटर को इतनी ज़्यादा हिट कर देता है कि कार जो है वो पूरी तरीके से एक ड्रिफ्ट खाते हुए अनकंट्रोल हो जाती है और जा करके एक ट्रक, पिकअप ट्रक के अंदर हिट हो जाती है। अभी आप लोगों को लग रहा होगा कि यार नॉर्मली तो एक्सेलरेट किया होगा, बट यहाँ पर अगर आप लोग कार की हालत देखोगे ना तो ये काफ़ी बुरी तरीके से डैमेज हो गई है। इस एक्सीडेंट के अंदर जो बंदा रहता है, जो ड्राइवर रहता है, वो भी काफ़ी बुरी तरीके से इंजर्ड हो जाता है। बट मुझे देख करके ऐसा लग नहीं रहा कि मतलब मस्टैंग की इतनी बुरी हालत कैसे हो सकती है, इतनी ज़्यादा स्पीड भी नहीं रहती, बट फिर भी उसके बावजूद भी जो यहाँ पर अगर आप लोग हालत देखोगे मस्टैंग की तो काफ़ी बुरी हो गई है। यहाँ पर जो दरवाजे हैं गाड़ी के वो काफ़ी बुरी तरीके से पिचक गए हैं। रूफ अगर आप देखोगे तो काफ़ी बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गई है और बाकी जो विंडशील्ड है और बाकी सारी चीज़ें वो तो आप लोगों को डैमेज देखने को मिल ही रही होंगी। तो अगर आप लोग भी भाई शो ऑफ करते हैं तो इस शो ऑफ का ये नतीजा हो सकता है, हर बार तो नहीं लेकिन एक ना एक पॉइंट पर आपके साथ भी ऐसा हो सकता है। नेक्स्ट नंबर थ्री, पोर्शे और मस्टैंग का ये एक्सीडेंट है। एक पेयर ऑफ स्पोर्ट्स कार जो कि हाईवे पे काफ़ी ज़्यादा स्पीड में गाड़ियाँ चला रहे होते हैं। बेसिकली ये दोनों जो बंदे रहते हैं वो ग्रुप के ही रहते हैं जो कि एक दूसरे के पीछे चल रहे होते हैं। पोर्शे जो रहती है वो आगे रहती है और जो मस्टैंग रहती है वो पीछे की तरफ चल रही होती है हाईवे पे काफ़ी स्पीड में। बट पता नहीं मस्टैंग ड्राइवर को क्या होता है, वो अपनी गाड़ी को इतनी ज़्यादा तेज़ चला रहा होता है, वो पीछे से जाकर के पोर्शे को काफ़ी बुरी तरीके से हिट कर देता है काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड में, और इसी के चक्कर में जो पोर्शे रहती है वो भी पूरी तरीके से अनकंट्रोल हो जाती है और मस्टैंग जो रहती है वो भी पूरी तरीके से अनकंट्रोल हो जाती है।
इस एक्सीडेंट का आप लोग अंदाज़ा इस तरीके से लगा सकते हो कि जो पोर्शे का इंजन रहता है ना भाई, वो भी निकल जाता है गाड़ी में से। तो ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक एक्सीडेंट रहता है। खैर, यहाँ पर किस्मत अच्छी रहती है कि ये लोग बाकी गाड़ियों से कोलाइड नहीं होते। जो साइड में बैरिकेड्स बने रहते हैं, उसके अंदर जाकर के हिट हो जाती है और वहीं पर गाड़ी जो है वो रुक जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग मस्टैंग को देखोगे तो इसके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस देखने को मिल रहे होंगे और पोर्शा को तो पूरा का पूरा इंजन ही बाहर आ जाता है। खैर, इस एक्सीडेंट में सारे के सारे लोग बिल्कुल सेफ़ रहते हैं, बस हल्की फुल्की माइनर सी चोटें ही आती हैं और ये एक्सीडेंट होने के चक्कर में चार पाँच घंटे तक जो हाईवे रहता है वो काफ़ी बुरी तरीके से जाम पड़ जाता है। नेक्स्ट नंबर फोर, कैलिफ़ोर्निया का ये एक्सीडेंट है जो कि मुझे काफ़ी ज़्यादा भयानक लगा। जो आप लोग मस्टैंग देख रहे हो जिसका एक्सीडेंट हो गया है, इस गाड़ी को सिर्फ और सिर्फ आठ घंटे पहले ही खरीदा होता है और शो ऑफ के चक्कर में ये पूरा का पूरा हादसा हो जाता है। जो ये बंदा रहता है इस गाड़ी को मतलब मुश्किल से आठ या नौ घंटे पहले खरीद के लाता है और ये अपने दोस्तों को मतलब शो ऑफ कर रहा होता है। होता क्या है, नॉर्मली अपने दोस्तों को ये अपनी गाड़ी वाड़ी दिखाने के लिए लेकर के जा रहा होता है, बट एक जगह पर आकर के ये अपनी गाड़ी का ट्रैक्शन कंट्रोल जो है उसे ऑफ कर देता है और उसके बाद जो गाड़ी है उसको घास में ले आकर के ड्रिफ्ट मारने की कोशिश कर रहा होता है। गाड़ी जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से अनकंट्रोल हो जाती है और सीधा जाकर के स्लाइड करते हुए पूरे पेड़ में लग जाती है। खैर, इसमें यहाँ पर बहुत अच्छी किस्मत रहती है कि ये गाड़ी के अंदर सिर्फ और सिर्फ अकेला रहता है, इसके साथ अगर कोई और होता तो शायद वो बच नहीं पाता। गाड़ी जो है वो सीधा स्लाइड करती हुई जाकर के पेड़ के अंदर टकरा जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग कार को देखोगे तो ऐसा लग रहा है जैसे उसको बीच में से काफी बुरी तरीके से पूरा तोड़ दिया गया है। जो मस्टैंग है भाई पूरी तरीके से ऐसा लग रहा है रैप अप कर दिया है किसी ने पेड़ के ऊपर। खैर, इस बंदे की किस्मत बहुत अच्छी रहती है, थोड़ी सी माइनर चोट आती है बट ये बिल्कुल ही सेफ रहता है। यहाँ पर अगर आप लोग गाड़ी को देखोगे तो भाई पूरी तरीके से कार जो है वो बैंड हो गई है। तो अगर आप लोग भी भाई नई कार लेते हैं, नई सुपर कार या सुपर बाइक या फिर नॉर्मल कार भी लेते हो, तो पहले उस गाड़ी को समझ लो कि उसकी क्या पावर है क्या नहीं, उसके बाद ही उसके साथ खिलवाड़ करने की कोशिश करो, क्योंकि कार अगर एक बार कंट्रोल होगी तो उसे कंट्रोल करना भाई नामुमकिन होता है, चाहे कार ले लो या फिर बाइक ले लो। Next number five, G T five hundred Shelby का ये एक्सीडेंट होता है। एक महिला जो कि अपनी गाड़ी को भगा रही होती है रोड पे, बहुत ही ज़्यादा ओवर स्पीडिंग कर रही होती है और वो एक गाड़ी को ओवरटेक करने के चक्कर में ये पूरा का पूरा हादसे का शिकार हो जाती है। होता क्या है, जो ये वुमन रहती है वो अपनी गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा तेज चला रही होती है और सामने गाड़ी को ओवरटेक करने के चक्कर में ये रोड से ऑफ रोड हो जाती है, जिसकी वजह से जो टायर रहता है वो ट्रैक्शन लूज कर देता है। कार जो है भाई वो स्लाइड होते हुए एक फ्लाईओवर के जाकर के पिलर से टकरा जाती है। ये एक्सीडेंट इतना ज़्यादा भयानक रहता है कि कार का इंजन तक बाहर निकल करके आ जाता है। बट अब इस एक्सीडेंट को अगर आप देखोगे तो आप लोगों को क्या लगेगा कि जो इसके अंदर बैठी हुई ड्राइवर थी उसकी डेथ हो गई होगी। खैर, उसकी किस्मत इतनी ज़्यादा अच्छी रहती है कि भाई वो किसी तरीके से बच जाती है, काफ़ी ज़्यादा इंजर्ड होती है, बस उसकी जान जो है वो बच जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग गाड़ी की हालत देखोगे तो काफ़ी बुरी हो गई है और इसके एक्सीडेंट के चक्कर में जो दूसरी गाड़ी रहती है वो भी उसके चपेट में आ जाती है। तो यहाँ पर जो गाड़ी का हालत है वो काफ़ी ज़्यादा बुरा हो गया है। नेक्स्ट नंबर सिक्स, ये एक्सीडेंट होता है छब्बीस जून 2016 में। रेड कलर की ये मस्टैंग रहती है जो कि खुद की गलती की वजह से एक्सीडेंट का शिकार हो जाती है। बट ये जो बंदा रहता है भाई इस गाड़ी को रॉन्ग साइड चला रहा होता है अराउंड 90 से 100 की स्पीड में, और अचानक से एक सामने से गाड़ी आ जाती है जो कि सीधा इसके अंदर हिट कर जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग कार को देखोगे तो पूरी तरीके से मतलब क्रैश हो चुकी है। और यहाँ पर अगर आप दूसरी इमेज देखोगे तो आप लोगों को दिख रहा होगा जिस गाड़ी से इसकी टक्कर होती है वो जाकर के एक गड्ढे के अंदर गिर जाती है। खैर, इस एक्सीडेंट के अंदर जो बंदा रहता है उसकी जान तो बच जाती है, बट इस मस्टैंग की बेवकूफ़ी की वजह से कोई दूसरा बंदा शिकार हो जाता है जिसकी कोई भी गलती नहीं रहती। नेक्स्ट नंबर सेवन, यूएसए का ये एक्सीडेंट है जो कि 3 सितंबर 2020 में होता है। लगभग शाम के पाँच बज के चालीस मिनट पे एक्सीडेंट होता है। होता क्या है बेसिकली आप लोगों ने भी काफ़ी बार ये चीज़ ऑब्जर्व करी होगी, जब भी आप लोग हाईवे पे जाते होगे, जो बड़े बड़े ट्रक ट्रेलर्स रहते हैं, उनके बी, उनके टायर्स के बीच में काफ़ी ज़्यादा गैप रहता है। तो भाई मैं तो आप लोगों को यही सजेशन दूंगा, अगर आप कार चलाते हो या बाइक चलाते हो, जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, या तो ट्रक से काफ़ी ज़्यादा दूर चलो, या तो ट्रक से काफ़ी ज़्यादा पीछे चलो, कभी भी उनके बराबर में बिल्कुल भी मत चलो, वरना आपके साथ कब हादसा हो जाएगा आपको खुद को नहीं पता लगेगा। यहाँ पे भी एग्जैक्टली यही चीज़ होती है, एक लाइन में एक ट्रक जो है वो जा रहा होता है और एक लाइन में जो मस्टैंग है वो जा रही होती है, बट एकदम से ट्रक वाले ने एकदम से गाड़ी को राइट साइड की तरफ कट कर देता है, जिसकी वजह से जो दोनों टायर्स के बीच में ट्रक की जगह रहती है उसके अंदर ये मस्टैंग फंस जाती है और ड्राइवर को बिल्कुल भी पता नहीं लगता, वो काफ़ी दूर तक इस गाड़ी को घसीटता हुआ लेकर के जाता है। जब आसपास के दूसरे गाड़ी वाले उसको बताते हैं तब जाकर के वो ब्रेक मारता है। खैर इस एक्सीडेंट में जो दोनों ही बंदे रहते हैं वो मस्टैंग में बच जाते हैं, बट यहाँ पर अगर आप मस्टैंग को देखोगे तो काफ़ी बुरी हालत हो गई है, मतलब अलॉय से लेकर के जो विंडो है, रूफ है, मतलब सारी चीज़ें जो है वो काफ़ी बुरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गई है इस कार की। नेक्स्ट नंबर एट, एरिजोना में ये एक्सीडेंट होता है चौदह अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में। ब्लैक कलर की मस्टैंग जो कि शो ऑफ करने के चक्कर में हादसे का शिकार हो जाती है। ये बंदा यहाँ पर ड्रिफ्ट करने की कोशिश कर रहा होता है और गाड़ी जो है वो अनकंट्रोल हो जाती है और जाकर के एक फ़ोन बूथ के अंदर हिट हो जाती है। यहाँ पर अगर आप लोग गाड़ी को देखोगे तो यहाँ पर आप लोगों को फ्रंट में काफ़ी ज़्यादा डैमेजेस देखने को मिल रहे होंगे, बट खैर किस्मत यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है कि जिस टाइम ये बंदा ड्रिफ्ट कर रहा होता है उतनी ज़्यादा स्पीड में नहीं रहता, जिस, जिसकी वजह से ये लोग जो है वो ज़्यादा इंजर्ड नहीं होते। Next number nine, blue colour की ये मस्टैंग रहती है और देखने में बिल्कुल ही ऐसा लग रहा है कि ये ब्रांड न्यू मस्टैंग है। होता क्या है, ये मस्टैंग जो है अपने रास्ते में जारी होती है बिल्कुल ही नॉर्मल स्पीड हंड्रेड से वन टेन के आसपास में, और एक दूसरे कार के ड्राइवर की गलती की वजह से ये पूरा का पूरा हादसा हो जाता है। दूसरा कार ड्राइवर रहता है भाई वो रॉन्ग साइड आ रहा होता है और ये जो मस्टैंग रहती है वो सीधा जाकर के उसको कोलाइड कर देती है। यहाँ पर अगर आप लोग डैमेज देखोगे तो अच्छा खासा डैमेज जो है वो आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। तो भाई ऐसे बेवकूफ़ों को हम कर ही क्या सकते हैं, मतलब खुद तो चलो रॉन्ग साइड जाने से बच सकते हैं, मगर दूसरे भी अगर ऐसे करने लगे तो हम क्या ही कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है हालत काफ़ी ज़्यादा खराब हो जाती है मस्टैंग की। नेक्स्ट नंबर टेन, कनाडा का ये एक्सीडेंट है जहाँ पर एक ग्रीन कलर की मस्टैंग जो कि हादसे का शिकार हो जाती है। यंग मैन जो कि इस गाड़ी को तीन दिन पहले ही खरीद के लाता है और अपने दोस्तों के ग्रुप में इस गाड़ी को दिखा रहा होता है और ओवर एक्साइटमेंट के चक्कर में ही एक्सेलरेटर ज़्यादा कर देता है, जिसकी वजह से जो मस्टैंग है भाई वो जाकर के एक गड्ढे के अंदर गिर जाती है जो कि पानी से पूरा भरा होता है। खैर इस बंदे को कोई भी इंजरीज नहीं आती, बाद में वहाँ पर पुलिस और फायर ब्रिगेड को कॉल कर दिया जाता है जो कि आकर के उस मस्टैंग को वहाँ से निकाल देते हैं। तो यही थी आज की वीडियो। अगर आप लोगों को भी किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं भाई, आप लोग ज़रूर बताना अगर आप लोगों को किसी भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।